जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube परिवार में। दोस्तों, हमारे देश में लगभग हर एक जगह अलग अलग प्रकार का हरा चारा और सूखा चारा पाया जाता है। ऐसे में हमें अलग अलग प्रकार की बातें सुनने को भी मिलती हैं कि जो दलहनियाँ फसलें हैं जैसे मूंग है, उड़द है, मोठ है, उनका जो सूखा चारा है वो सबसे बेस्ट रहता है। या ये भी सुनने को मिलता है कि जो gehu ka bhusa है या फिर जो पराली है धान की, वो बिल्कुल भी हमारे पशुओं के लिए सही नहीं रहती। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम हमारे देश में पाए जाने वाले हर एक तरह के सूखे चारे और हरे चारे के बारे में बात करेंगे। डिटेल से बात करेंगे कि अगर हम कोई भी हरा चारा, सूखा चारा अपने पशुओं को खिलाते हैं तो उसका हमारे पशुओं पर क्या प्रतिकूल और क्या अनुकूल प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों, वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं मक्का के बारे में। दोस्तों, मक्का के बाल निकलने के बाद इसे काट कर खिलाया जाता है। कुछ किसान भाई क्या करते हैं कि मक्का को बिल्कुल सूखने के बाद अपने पशुओं को खिलाते हैं, जो कि बिल्कुल सही नहीं रहता, क्योंकि सूखने के बाद जो इसमें पौष्टिक तत्व होते हैं वो बिल्कुल नष्ट हो जाते हैं और सिर्फ लकड़ी ही बचती है। इसलिए जब दाना आने से पहले इसे काट कर अपने पशुओं को खिलाना चाहिए। दोस्तों, मक्का में मला अवरोध तत्व भी पाए जाते हैं, जिससे अगर आपके पशुओं को दस्त की दिक्कत है तो ऐसे पशुओं के लिए मक्के का हरा चारा बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है। जो बिहार के किसान भाई हैं वो मक्के का अपने पशुओं के लिए बहुत ही अधिक मात्रा में यूज़ करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं जौ, जई और गेहूं और इनके भूसे के बारे में। दोस्तों, मक्का या मकई की अपेक्षा में इन्हें ज़्यादा बढ़िया माना गया है। दोस्तों, सूखी अवस्था में खिलाने की बजाय अगर इन फसलों को हरी अवस्था में हमारे पशुओं को खिलाया जाए तो ज़्यादा प्रोटीन मिलेगा हमारे पशुओं को। दोस्तों, इन फसलों में भी मलावरोध का गुण पाया जाता है। तो अगर आपका पशु दस्त से पीड़ित है और आप इन फसलों के भूसे का यूज़ करते हैं तो उन्हें दस्त में आराम मिलेगा। लेकिन अगर आप एक स्वस्थ पशु को ज़्यादा मात्रा में इन फसलों का भूसा खिला दें तो उन्हें कब्ज की दिक्कत भी हो सकती है। दोस्तों, अगर एक आप अच्छी गुणवत्ता वाला भूसा बनाना चाहते हैं तो इन फसलों को दाना आने से पहले काट कर सुखाकर फिर भूसा बनाएं, ताकि इनमें उचित मात्रा में पोषक तत्व विद्यमान रहें। या फिर अगर हरी अवस्था में अपने पशुओं को खिलाते हैं तो दाना आने से पहले काट कर अपने पशुओं को खिलाएं, ताकि हमारे पशुओं को उचित मात्रा में आयरन, प्रोटीन और जो विटामिन्स हैं वो मिल सकें। दोस्तों, अन्य फसलों की तुलना में इन फसलों में आयरन, विटामिन और जो प्रोटीन है वो अधिक रहता है। दोस्तों, अगर बात करें जौ, जई और गेहूं के भूसे के बारे में, तो गेहूं के भूसे की अपेक्षा में जो जौ या जई का जो भूसा है वो अधिक सुपाच्य रहता है हमारे पशुओं के लिए। दोस्तों नंबर 3 पर बात करते हैं दलहनी फसलों के सूखे चारे के बारे में। दोस्तों उस दलहनी फसलों के अंतर्गत चना, मटर, मूंग, मसर, उड़द आदि के हरे पौधे, इनका सूखा चारा और इनकी दालों की टुकड़ियाँ आती हैं। दोस्तों इन पशु चारों में काफ़ी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए कई बार ये हमारे पशुओं में बादी की दिक्कत कर सकते हैं। तो दोस्तों इन हरे चारों को, ये पशु चारा है, इसे हमारे पशुओं के आहार में शामिल तो करना चाहिए, लेकिन लिमिटेड मात्रा में। ऐसा नहीं है कि जो हम हमारे पशुओं को सूखा चारा या हरा चारा खिला रहे हैं उसमें सारा ही सूखा चारा या हरा चारा दलहनी फसलों का खिलाएं। अगर ऐसा हम करते हैं, अधिक मात्रा में हमारे पशुओं को खिलाते हैं दलहनी चारा, तो हमारे पशुओं में पेट फूलने की दिक्कत आ सकती है। दोस्तों नंबर 4 पर बात करते हैं धान के पौधे यानी पराली या पुआल के बारे में। दोस्तों धान का हरा पौधा पशुओं को खिलाना अच्छा रहता है, या फिर धान का दाना पकने के बाद, दाना निकालने के बाद जो पराली या पुआल बचती है वो अगर सूखी है, बिना दाग धब्बों की है, तो वो अगर पशुओं को खिलाई जाए तो वो भी बढ़िया रहती है। लेकिन दोस्तों हमें यहाँ ध्यान रखने की बात ये है कि इस चारे में प्रोटीन की मात्रा बहुत कम होती है, इसलिए अगर आपका पशु पूर्णतः रूप से इस चारे पर निर्भर है तो उसके दूध में कमी आएगी। इसके अलावा दोस्तों ये एक गर्म, प्रभावी और कब्जनाशक चारा है। तो अगर आपके पशु को कब्ज है तो आप अगर ऐसे पशु को आप यह चारा देते हैं तो उसे कब्ज में आराम मिलेगा। और अगर सर्दियों में आप पराली पशुओं को खिलाते हैं तो सर्दियों में पशुओं की सर्दी सहन करने की क्षमता है वो भी बढ़ेगी। तो दोस्तों यहाँ हमें एक चीज़ ये भी देखने को मिलती है कि प्रकृति ने किस तरह से फसलों को बनाया है कि जब धान निकलता है तो धान निकलने के बाद सर्दियाँ शुरू होती हैं, तो जो धान का वेस्ट यानी पराली बचती है वो पशुओं को खिलाई जाए तो पशुओं को सर्दी कम लगती है, यानी कि उन्हें सर्दी सहन करने की क्षमता बढ़ती है। दोस्तों अब नंबर 5 पर बात करते हैं दूब और घास के बारे में। दोस्तों दूब और घास को हरे चारे में एक उत्तम चारे के रूप में माना गया है। दोस्तों मैदानों में ये अच्छे तरीके से फैली हुई हरियाली युक्त होती है। अगर अच्छे तरीके से बड़ी हुई है तो आप इसे काट कर खिला सकते हैं, अन्यथा अगर छोटी है तो इसे खुरपी से खोद कर इसके साथ जो मिट्टी आती है उसे हटाकर अपने पशुओं को खिला सकते हैं। दोस्तों ये सूखी और हरी अवस्था दोनों में ही पशुओं के लिए स्वास्थ्यदायक है और पशु इसे बहुत ही चाव से खाते हैं। दोस्तों इस चारे में पशुओं के लिए आयरन, प्रोटीन और विटामिन्स भरपूर मात्रा में अवेलेबल रहते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं बरसीम के बारे में। दोस्तों बरसीम अधिकतर कम होती है, लेकिन जिन इलाकों में होती है वहाँ पर बहुत अच्छी मात्रा में होती है। यूपी, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा के जिन इलाकों में पानी की व्यवस्था है, जहाँ पानी लगता है, वहाँ के किसान इसे उगाकर अपने पशुओं के लिए हरे चारे की उचित व्यवस्था कर लेते हैं। दोस्तों ये एक सर्वश्रेष्ठ हरा चारा है और सभी हरे चारों में इसे सबसे बेस्ट माना गया है। यह हमारे पशुओं के लिए एक पोषक तत्वों से भरपूर हरा चारा है और इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक होती है। और अगर साइलेज बनाना हो तो अगर बरसीम का साइलेज बनाया जाए तो वो भी हमारे पशुओं के लिए बहुत ही उपयोगी और पौष्टिक सिद्ध होता है। दोस्तों अब बात करते हैं गिन्नी घास के बारे में। दोस्तों यद्यपि गिन्नी घास हर एक जगह उपलब्ध नहीं होती, लेकिन इसमें पाचक तत्व यानी कि डाइजेस्टिव एंजाइम उपयुक्त होने के कारण इसे एक सर्वश्रेष्ठ हरा चारा माना जाता है। दोस्तों यहाँ मैं बता दूं कि गिन्नी घास में प्रोटीन की जो मात्रा है वो बहुत कम होती है। दोस्तों अब बात करते हैं ईख के बारे में यानी कि गन्ने के बारे में। दोस्तों गन्ने के डंठल वाले भाग का जूस निकालकर उससे गुड़, शक्कर और चीनी बनाई जाती है, या फिर कई बार हम इसे चबाकर चूसते भी हैं। दोस्तों इसके जो ऊपर वाला हरे पत्ते वाला भाग है उसे अगोला कहा जाता है, जिसे कि कहीं कहीं पर पशुओं के हरे चारे में यूज़ किया जाता है। हालांकि ये एक उत्तम श्रेणी का हरा चारा नहीं है, इसमें पौष्टिक तत्व भी कम होते हैं और ये पशुओं में अगर ज़्यादा मात्रा में खिलाया जाए तो पशुओं में दस्त पैदा करता है। इसलिए गन्ने के सिर्फ जो हरे पत्ते हैं उन्हें ही लिमिटेड मात्रा में पशुओं को खिलाने चाहिए। दोस्तों आगे बात करते हैं चुकंदर के बारे में, जिसे कि अलुआ या शकरकंद के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों कहीं कहीं शकरकंद यानी कि चुकंदर को भी हरे चारे के रूप में उपयोग किया जाता है, लेकिन दोस्तों ये एक अच्छा हरा चारा नहीं है। यह एक गर्म प्रवृत्ति का हरा चारा है जो कि पशुओं में दस्त पैदा करता है। और दोस्तों अगर आपका पशु किसी भी रोग से पीड़ित है तो ऐसे पशुओं को यह हरा चारा सुपाच्य नहीं होता। दोस्तों अब बात करते हैं जनेरा के बारे में। दोस्तों जनेरा भी एक अच्छा पशु आहार हरा चारा माना जाता है। दोस्तों जनेरा कब्ज कारक होता है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व भी पाए जाते हैं। दोस्तों जनेरा के डंठलों को काट कर कुट्टी बनाकर अगर पशुओं को दाना खिलाने से पहले खिलाया जाए तो पशुओं के लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है। दोस्तों अब बात करते हैं लिसोरा के पत्तों के बारे में। दोस्तों कहीं कहीं पशुओं को लिसोरा के पत्ते भी खिलाए जाते हैं। दोस्तों लिसोरा के पत्ते की जो प्रवृत्ति है वो ठंडे प्रकार की है और ये पौष्टिक तत्वों से भरपूर है। इसकी खास बात यह है दोस्तों कि अगर ये लिसोरा के पत्ते हमारे पशुओं के जो प्रजनन अंग हैं उनके विकास में बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। और अगर कोई मादा पशु का बार बार गर्भ नहीं ठहरता है तो ऐसे मादा पशु को अगर लिसोरा के पत्ते खिलाए जाए तो बहुत लाभकारी होते हैं। दोस्तों अंत में बात करते हैं गूलर या कटहल के पत्तों के बारे में। दोस्तों कटहल के पत्ते कब्ज कारक होते हैं, इसलिए आपके पशुओं को ये ज़्यादा नहीं खिलाने चाहिए, लेकिन दूध देने वाले पशुओं के लिए बहुत हितकारी होते हैं। दोस्तों अगर आपके पशु को दस्त लगे हुए हैं तो आप कटहल के पत्ते अगर पशुओं को खिलाते हैं तो दस्त में आराम मिलता है। तो दोस्तों ये थे हमारे देश में अलग अलग तरह के पाए जाने वाले हरे चारे, सूखे चारे, जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया। आप इस वीडियो को देखकर अपने पशुओं को आवश्यकता अनुसार इन हरे चारों का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।